केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार एक बार फिर आमने सामने है। प्रवर्तन निदेशालय ने मंगलवार सुबह आपके बड़े नेताओं के घर पर छापेमारी की। इसके बाद दिल्ली सरकार में मंत्री Atishi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कई आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि हमारे खिलाफ कोई सबूत नहीं है और एजेंसियों के माध्यम से हमें डराने का प्रयास किया जा रहा है। इसके बाद ED एक्शन में आ गई और उसने अपने दिल्ली स्थित मुख्यालय पर बड़ी बैठक की। सूत्रों से जो जानकारी आई है, उसके अनुसार ED अपने खिलाफ aam aadmi party के आरोपों को गंभीरता से ले रही है। छापेमारी से जुड़े इस मामले में गलत बयानबाजी और अफवाहों को फैलाने वाले नेताओं के खिलाफ जांच एजेंसी कड़ी कानूनी कार्रवाई कर सकती है। अभी Atishi के आरोपों की जांच ED कर रही है और जरूरत पड़ी तो एक्शन भी लिया जाएगा। सोमवार को Atishi ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा था कि वो ED को एक्सपोज कर देंगी, लेकिन उससे पहले ही ED ने कार्रवाई शुरू कर दी। Atishi ने बीजेपी पर आरोप लगाया कि aam aadmi party को डराने की कोशिश बीजेपी कर रही है। उन्होंने कहा कि ED हमारे नेताओं के घर पहुंची है। Atishi ने ED पर आरोप लगाते हुए दो साल में ED को एक रुपए भी नहीं मिला। ED के पास कोई सबूत नहीं तो चुप कराने के लिए छापे पड़ रहे हैं। हमें डराने और धमकाने की कोशिश की जा रही है। गवाहों के बयान फर्जी हैं। ED दबाव डालकर गवाहों के बयान दर्ज कर रही है। Atishi ने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा कि आप नेताओं और आपसे जुड़े लोगों के खिलाफ ED की छापेमारी जारी है। उन्होंने कहा कि आप कोषाध्यक्ष और सांसद ndgupta, arvind kejriwal के पीए और अन्य के आवास पर छापेमारी चल रही है। Atishi ने कहा, बीजेपी केंद्रीय एजेंसी के जरिए हमारी पार्टी को दबाना चाहती है, लेकिन मैं उनसे कहना चाहती हूं कि हम डरेंगे नहीं। अब खबरें आ रही हैं कि हमारे कई और नेताओं के घर ED की raid पड़ेगी।